नमस्कार दोस्तों, क्लास सेवंत माहरा स्टेड़ बोर्ड, मैथेमेटिक्स, चप्टर नमबर 3, HCF और LCM, तो HCF और LCM क्या होते हैं, यह देखने के पहले, हमें डिवाइजर्स क्या होते हैं, वो पॉइंट देखना जरूरी है, अब देखें डिवाइजर्स क्या होता है, कौन से कौन से नमबर से, कम्प्लिटली डिवाइड होगा, मतलब देखें, 3 से अगर हम इसको डिवाइड करेंगे, तो 3, 5, 15, तो remainder 0 आना चाहिए, तो हम कहेंगे कि 3 से कम्प्लिटली 15 को डिवाइड होता है, तो 3 is the divisor of 15, 3, 15 का divisor होता है, तो ऐसे कौन से कौन से नमबर स हैं, जो कि 15 के divisors हैं, तो सबसे पहले 1 जो नमबर आता है, वो सभी का divisor होता है, देखें, 1 के table में 15 आता ही है, 1 का table 1 बदा 1, 1 2 बदा 2, 1 3 बदा 3, 1 10 बदा 10, 1 11 बदा 11, 1 12 बदा 12, तो ऐसे हम अगर table की गिंती करें हैं, 10 के आगे भी, तो हर natural number 1 के table में आता है, तो 1 is the factor of, sorry, divisor of all the natural numbers, फिर उसके बाद 2 से डिवाइड होता है, देखें, 2 के table में 15 नहीं आता, 2 8 जा 16, 2 7 जा 14, तो 2 is the not divisor of 15, फिर उसके बाद 3, 3 से डिवाइड होता है, 5 से देखें, 5 2 जा, 5 3 जा 15, और उसके बाद आता है 15, वही नमबर, 15 को 15 से डिवाइड होता ही है, 15 बदा 15, तो 15, 1, 3 और 5 are the divisors of 15, अब ऐसे हम 20 के divisors find कर सकते हैं, 30 के divisors find कर सकते हैं, 20 के देखें कौन से कौन से आते हैं, तो मैं यह आपे, अब list बनाता हूँ, आप find कर सकते हैं, 1, 2, 4, 5, 10 और 20, अब 30 के factors देखें, 1, 2, 3 आता है, फिर उसके बाद 5 आएगा, फिर 6 आएगा, 10, 15 औ 30, 30 का divisor हो गई, तो 1, 2, 3, 5, 6 और 10, 15, 30, अब उम्मित हैं कि आप किसी भी numbers के divisor जो हैं, वो find कर सकते हैं, अब इसके बाद आता है factors, factor अगर हम ले हैं, तो अभी देखें, 15 अगर हमने नमबर ले लिया है, तो 15 के factors कैसे कैसे हो सकते हैं, 3 को कौन से number से multiply करने के बाद 15 3 और 5, तो 3 and 5, combinedly 15 के factor हैं, तो 3 भी 15 का factor है, 5 भी 15 का factor है, 3 into 5, मतलब 3 और 5, आप 15 को और कौन से factor के form में लिख सकते हैं, 15 into 1, तो 15 और 1, ये दोनो 15 के factor हो गए, अब अगर individually हमें ऐसे पूचा गया, कि 3, 15 का factor है क्या, तो है, 5 है क्या है, 15 है क्या है, 1, 1 तो सभी का factor है ही, क्यांकि 1 से उसी number को multiply करने के बाद, वो number आता ही है, तो ये आते है factor, तो अब अगर हमने एक number ले लिया 20, अब देखे 20 को 2 से, 2 से, फिर 5 से, 2 into 2, 4, 4 into 5, अब इनको multiply करने के बाद, 2 into 2, 4, 4 into 5, 4, 5 जा 20, तो 2, 2, 5, ये 20 के factors हो गए, अब देखे, जो factor होते हैं, वो सभी divisor होते ही हैं, क्योंकि इनी number से, 20 को completely divide होता ही है, और factor के form में लिखना है, मतलब, कि उन सभी factors का multiplication हम करेंगे, तो हमें 20, जो number है, वो number हमें मिलता है, क्योंकि 20 के ये सभी factors हैं, ऐसा हम कहते हैं, नेक्स्ट पॉइंट है, prime numbers, prime numbers की definition क्या होते हैं, देखे, कि ऐसे natural numbers, ऐसे natural numbers, जिनके दो ही factor होते हैं, उन्हें हम कहते हैं prime numbers, अब दो factor कैसे हो सकते हैं, देखे, सबुझ हमने number ले लिया 7, तो 7 के divisor, factor या divisor, हम कहेंगे, divisor कहेंगे, तो ज़्यादा से रहेगा, 7 के, अगर दो ही divisor हो, तो, अब देखे, होते हैं क्या, 7 का एक divisor होगा 1, और कोई number है, ढूंड ये, देखे, जिससे 7 को divide होता है, तो नहीं मिलेगा, तो 7 ही, एक ऐसा number होगा, जो 7 से divide होगा, 7 को 7 से divide होगा, 1 और 7, यही दो numbers हैं, जिससे 7 को divide होता है, तो 7 जो है, वो prime number यहां पर आएगा, अब मैं एक बात बताना, आप सबको बोल गया है, कि चैनल को subscribe करें, like, share करें, और bell icon प्रेस करें, जिससे की आने वाले वीडियो का आपको notification मिल जाए, तो देखे, 7, 1 और 7 दो factors आ गए, तो ऐसे कितने natural numbers हैं, जिनके दो ही factors हैं, अब देखे, सबसे पहल से ही divide होगा, दूसरे किसी number से completely divide नहीं होता, तो 1, अब मैंने कहा कि दो ही factor होने चाहिए, दो factor 1 के नहीं है, तो 1 prime number नहीं आएगा, तो सबसे smallest prime number आता है 2, देखे, 2 के दो ही factor है, 1 और 2, 1 and the number itself, अब किसी number से और number से के table में है क्या देखे, 2, तो नहीं है, 1 के दो ही divisor आ ग 3 भी, prime number है, 3 के 1 और 3, यहीं दो divisor है, 1 के table में और 3 के table में 3 आता है, अब देखे, 2 जो number है, वो even भी है और prime भी है, इकलोता ऐसा number है, जो even है और prime भी है, even भी है और prime भी है, आगे कोई भी even number, prime number हमें नहीं मिलेगा, क्योंकि उन सभी को 2 से divide होगा, 1 से और वो number, मतलब ऐस से कम से कम हमें 3 उसके factor मिलेंगे, इसलिए आगे का कोई भी even number, prime number नहीं होगा, यहां सिर्फ 2 जो है, even भी है, और prime भी है, और सबसे smallest prime number 2 है, तो अब देखे, मैं ऐसे जो 1 से 100 तक prime number से, उनकी मैं यहां पर list अभी बनाऊंगा, देखे, 2, 3, 5 का factor, 1 और 5 है, 7 उसके बाद आ आता है prime number, फिर आता है 11, फिर 13, फिर 17 ऐसे, 25 prime numbers, 1 to 100 में आते हैं, मैंने आप ए लिस्ट बना दी है, 25 prime numbers, 1 to 100 में आते हैं, 1 और 100 की बीच में, आप पास करके इनको चेक कर सकते हैं, और 1 to 50 तक, 1 to 50 तक, 15 prime numbers आते हैं, तो इसके बाद next point है, 12 prime numbers, twin prime numbers क्या होता हैं, देखी, prime number जिनके बीच में 2 का difference होता है, 2 का difference, उन्हें हम कहते हैं twin prime numbers, अब देखे, twin का मतलब होगा 2, अब यहां पे कौन से कौन से, जो number हैं जिनके बीच में 2 का difference है, अब 2 और 3 के बीच में तो 1 का difference है, 3, 5, तो 3 और 5, इनको हम pair में दोनों के एक साथ त्रीन प्राइम कहते हैं 3 & 5 are प्राइम नंबर्स अब उसके वाद फाइव और सेवन देखेए दो नंबर्स फाइव और सेवन इनका भी डिफरेंस 2 का याता है कि 7 और 11 का टू का डिफरेंस नहीं आता मतलब प्राइम भी होने चाहिए और उनके बीच में दोनों के बीच में डिफरेंस जो हो टू का होना चाहिए अब ऐसे आप 100 तक के किम फिंक lt का मतलब लुका डिफरेंस और प्राइम नंबर होने चाहिए अब क्उंपरेंड को प्राइम मी को प्राइब नंबर समकेता हैं तब देखे क्या होताए कि को बुण नंबर हैं दो नोब ही प्राइम हो सकते हैं या यह सकता है या दो कि आपको समय में आया होगा तो ऐसे प्रस यहां पर प्राइंट कर सकते हैं तो दिकी यह जो हैं वह प्राइम है अब देखिए को प्राइम प्राइम क्या होता है में नहोंता है अब देखें हम यहाँ पे दो नुम्बर्स लेते हैं 15 और 8 अब 15 के सभी divisors यहाँ पे लिखें 1, 3, 5 और 15 8 के सभी divisors देखें 1 से डिवाइड होता है फिर 2, 4, 8, 4, 2, 8 और 8 अब इन में common divisor कौन सा है देखें only one है तो जिनका divisor common only one आता है आगे देखें कोई भी common नहीं है तो 15 and 8 are co-primes तो इन्हें भी हम पेर में 15 और 8 ऐसे लिखते हैं जो की co-prime है अब देखें 15 और 8 दोनों भी नंबर प्राइम नंबर नहीं है फिर भी हो co-primes है अभी समझों हम अगर ले लिए नंबर 7 और 10 अब हमें चेक करना है कि यह co-prime है या नहीं तो co-prime है या नहीं चेक करने के लिए हमें क्या करना है 7 के divisors find करने है 1 और 7 10 के भी divisors find करने है 1, 2, 5 और 10 तो इनमें common कौन से कौन से है देखे 1 और 1 तो 7 यहाँ पे 7 नहीं है तो common divisor कोई भी नहीं आता तो यह co-prime नंबर है common divisor नहीं आता तो co-prime है अब देखे suppose minute नंबर ले लिया 10 और 15 अब यह देखे co-primes है क्या 5, 20 के जो divisors है 1, 2, 4, 5, 10 और 20 और 15 के 1, 3, 5, 1, 3, 5 और 15 देखे 5, 1 चोड़कर 5 भी है जो दोनों में भी है common तो 20 और 15 यह नंबर's co-prime नहीं है